दिल्ली के सुल्तानपुरी के कंझावला इलाके में हुई सड़क हादसे और लड़की की लाश को कार से घसीटने के मामले में मृतका की सहेली का बयान दर्ज किया गया। मृतका की सहेली घटना के वक्त मौजूद थी। पूरे मामले पर वह मुख्य गवाह बनी। अंजलि का पोस्टमार्टम के बाद अंतिम संस्कार भी किया जा चुका है। दिल्ली में घटित हुई इस घटना को लेकर सोशल मीडिया पर भारी आक्रोश। इस बीच कवि कुमार विश्वास ने घटना पर अपना दर्द बयान किया। उन्होंने दिल्ली में 10 साल पहले हुई निर्भया रेप केस को याद करते हुए कहा, दिल्ली में आज भी कुछ नहीं बदला। इसी के साथ उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा, दिल्ली पुलिस में अहम बदलाव की आवश्यकता है। दिल्ली के कंझावला केस को लेकर कवि और पूर्व राजनेता डॉक्टर कुमार विश्वास ने ट्वीट करते हुए लिखा, पीठ पर आज भी ताज़ा है वो लाठियां, आंसू गैस के गोले और वाटर कैनन। दामिनी से अंजलि तक 10 साल में कुछ नहीं बदला, ना सियासत ना पुलिस। दिल्ली पुलिस का अमूल चूल ओवरहॉल आवश्यक है। देश की राजधानी में जितने साधन संपन्न व अत्याधुनिक पुलिस होनी चाहिए, दिल्ली पुलिस उस चेहरे से दशकों पीछे है। वहीं इस पूरी घटना पर पूर्व राज्यपाल, वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी रही किरण बेदी ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, इस घटना से तीन बातें सामने आई। पहला है पुलिस की प्रतिक्रिया करने की प्रणाली में देरी होना, दूसरा लोगों में कानून का भय न रहना और तीसरा पुलिस का नागरिक एजेंसियों के साथ एकीकरण न होना। अगर सड़क पर रोशनी नहीं होगी तो कौन किसे सूचना देगा।